Hi everyone, सो मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की tarot कार्ड रीडर। और आज हम स्पेसिफिकली मैं ये रीडिंग लेकर आई हूँ आपके पर्सन की मॉर्निंग थॉट्स पे कि आपके पर्सन आज सुबह किस एनर्जी में है, क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी थिंकिंग है आपको और आपके कनेक्शन को लेकर। ये आज हम जानेंगे अपने कार्ड से। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं ना, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊं तो लाइक भी करना है। गाइज अगर आप चाहें तो आप मेरा WhatsApp GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ये एक जनरल टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है, जो भी पर्सन इसे देखेगा उसके साथ रेजोनेट करेगी, ठीक है। एंड, uh, कलेक्टिव है, किसी स्पेसिफिक पर्सन की रीडिंग नहीं है। जितना पार्ट रेजोनेट करे रखिए, बाकी चीजों को इग्नोर कर सकते हो, ओके। uh, जबरदस्ती किसी भी पार्ट को रेजोनेट नहीं करवाना है। कार्ड्स को शफल करूं तो अपने पर्सन के बारे में सोचें, अपने पर्सन का नाम लीजिए। चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन आज सुबह किस एनर्जी में है, क्या सोच रहे हैं। So please divine universe, angel, spirit guides, बताएं मुझे कि मेरे व्यूअर्स के पर्सन क्या सोच रहे हैं आज सुबह। Page of swords. Guys इस रीडिंग को एक ट्रस्ट, एक पॉजिटिव थॉट, एक ओपन माइंड के साथ इसे देखना है। And this is eight of cups, ten of cups, king of swords, queen of wands, ace of pentacles, ten of swords, okay, six of pentacles, seven of swords, the energy of judgment, and knight of swords. देखो, this is the speed it's telling कि उन्हें बहुत जल्दी है आपसे मिलने की, आपसे बात करने की, रीयूनियन की, रिकंसिलेशन की। यहाँ पर भी गॉड से प्रे करते हुए दिख रहे हैं, ये विश मांगते हुए दिख रहे हैं कि काश सब कुछ सही हो जाए, ठीक है। इट्स लाइक अ कार्ड जो कि जहां पर भगवान से बहुत प्रे कर रहे हैं इस रिलेशनशिप के लिए। क्या जो यहाँ पर ज़ोडिएक सारे ही हैं, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpion, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo and Sagittarius, यानी ऑलमोस्ट सारे ही ज़ोडिएक साइंस आज की इस रीडिंग में हैं। जो आपके पर्सन है वो आज सुबह भी बहुत ज्यादा लाइक अपसेट एनर्जी में है, आप ही के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। आज ऑलमोस्ट जितने कार्ड्स हैं ना वहां पर वो अकेले ही खड़े आप उन्हें पाओगे। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी अकेले हैं, यहाँ पर भी अकेले हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, हर कार्ड में वो अकेले हैं। उस दर्द को महसूस कर रहे हैं जो उन्होंने आपको दिया है। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का दर्द, can you see the cards properly? इस टेन ऑफ स्वॉर्ड्स के पेन को आपका पर्सन जो है वो हैंडल कर रहा है।
उनको ये चीज का पूरा रियलाइज हो रहा है कि ए कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती करी है आपको छोड़कर, राइट। तो ये कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी है। वो ना आई वाज फीलिंग दैट जो आपके पर्सन है ना, वो एकदम होपलेस हो चुके हैं, यानी अपनी होप्स खो चुके हैं आपके पर्सन। उनको ऐसा लग रहा है जैसे अब शायद वो अगर आपके पास आए भी तो किस मुंह से आए, क्योंकि जब उन्होंने आपको छोड़ा था ना, वो ऐसा वक्त था जहां पर आ, उन्हें इस वक्त का बारे में नहीं अंदाजा था। इस वक्त का मतलब कि उन्हें नहीं पता था कि वो जब आपको छोड़ देंगे या आपको नो कांटेक्ट देंगे, उसके बाद वो आपको इतना मिस करने वाले हैं, इतना प्यार आपसे होने वाला है उनको। क्योंकि आ, वो जिस एनर्जी में अभी दिख रहे हैं ना, वो इस ऐसी एनर्जी में है जहां पर वो बहुत ज्यादा अपसेट हैं, बहुत ज्यादा पछता रहे हैं जब से उन्होंने आपको छोड़ा। और स्पेसिफिकली जब से ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन आई है ना, तब से तो वो बहुत ज्यादा रिग्रेट कर रहे हैं। एक सिचुएशन होती है ना कि जब तक एक पर्सन हमारे साथ हो तब तक हमें उसकी कमी का एहसास नहीं होता है, लेकिन जब वो पर्सन हमारी जिंदगी से चला जाता है या हमारे से दूर हो जाता है, तो हमें जाकर रियलाइज होता है कि यार वो तो कितना जरूरी था, उसकी कितनी जरूरत है मुझे, कितना सपोर्ट उसने मुझे करा, कितना प्यार उसने मेरे दिल में जगाया। और आज उनकी ऐसी सिचुएशन है जहां पर वो अपने आप को अकेला खड़ा हुआ पा रहे हैं। अगर कोई थर्ड पार्टी भी है तो अब वो भी उनके साथ नहीं है, या फिर उनके साथ भी वो अच्छा फील नहीं करते हैं, उनके साथ भी वो कंफर्टेबल नहीं है कि सब कुछ सही हो जाएगा। उनके पास सब कुछ है, मे बी अच्छा मटेरियलिस्टिक गेन्स हैं, सारे पैसे हैं, अच्छे फाइनेंशियल बेनिफिट हैं, लेकिन वो एंजॉय किसके साथ करें ये सब चीजें। वो एक होता है ना कि अगर तैयार हो, एक हो, अगर हम सेलिब्रेट भी करने चाहें, ठीक है, अगर आप किसी शादी में जाते हो, किसी फंक्शन में जाते हो, then what do you do, आप आप रेडी होते हो प्रॉपरली, है ना, यू प्रॉपरली ड्रेस अप, आप प्रॉपरली ड्रेसअप होते हो। क्या आपको लगता है कि लोग आपकी तारीफ करेंगे, आपको अप्रिशिएट करेंगे, आपको प्रेज करेंगे कि कितने सुंदर लग रहे हो, ठीक है। और जब कोई आपका लव्ड वन ही आपके पास ना हो तो आपका तैयार होने का भी मन करेगा नहीं ना। वो आपके पर्सन की एनर्जी जहां पर हर चीज से उनकी होप खो चुकी है, ना ही उनका तैयार होने का मन करता है, ना ही कोई काम करने का मन करता है, ना ही किसी काम में उनका दिल लगता है, और वो हैप्पी भी फील नहीं करते हैं इन चीजों को लेकर। जैसे आपने अगर आ, उनके आसपास रहते हो, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे आप या तो सेम कॉलोनी, सेम ऑफिस है आपका, आ, या फिर काफी आसपास रहते हो आप लोग, राइट। मे बी कुछ लोगों के साथ ये चीज रेसोनेट करे, तो अगर आप उनके फेस पर भी देखोगे ना तो आपको स्माइल जल्दी से नहीं दिखेगी। बहुत फन लविंग थे आपके पर्सन, I am saying थे, अब नहीं है।
ठीक है, अब उन्हें पसंद है वो एक एकांत में, शांति में बैठे, ठीक है, अकेले बैठे, ठीक है। और कई बार उनको रोना भी आ जाता है ये सोच कर के अब आगे और क्या होगा। जब वो ये सोचते हैं ना कि यार अब शायद आप उनकी जिंदगी में वापस नहीं आने वाले हो, तो वो अपसेट सा फील करने लगते हैं, एकदम मायूस से हो जाते हैं। लेकिन उनके साथ ये सब तो होना ही था, ठीक है, क्योंकि you know karma, karma is the strongest thing, right. अगर उन्होंने किसी ऐसे पर्सन को धोखा दिया है जो उनसे इतना प्यार करता है, तो कर्मा उन्हें भी नहीं छोड़ेगा ना। And that's what happen with that person. वही चीज आपके पर्सन के साथ भी हुई है कि कर्मा उन्हें भी नहीं छोड़ रहा है, इसीलिए वो इतना अपसेट इस दर्द को महसूस कर पा रहे हैं। उनको बार बार वो बातें याद आती हैं जहां पर उन्होंने आपको इग्नोर करा, आपसे दूर गए, ठीक है। उनकी ना इंटेंशन मुझे ऐसे दिख रही है जैसे उनकी मोस्ट प्रोबेबली ये इंटेंशन रहती थी कि आप उनके पीछे पीछे चलो, ठीक है। उनका ये इंटेंशन रहती थी जैसे आ, वो आगे आगे, ठीक है, और आप उनको संभालने के लिए पीछे पीछे, ठीक है। मैं जनरली चलने वाली बात नहीं कह रही हूँ, ठीक है, मैं ये आपको समझाना चाह रही हूँ कि उनको ये चाहिए जैसे आप उनकी हाँ में हाँ मिलाओ, ठीक है, उनकी हर बात को आप सपोर्ट करो, वो जो चाहे वो आप करो, एक डोमिनेटिंग एनर्जी, तो वो कहीं ना कहीं आपके पर्सन की है, राइट। तो ये कहीं ना कहीं उनकी आज सुबह की एनर्जी दिख रही है, ठीक है, जहां पर आपको बहुत मिस कर रहे हैं, अपने आप को अकेला खड़ा हुआ पा रहे हैं वो, तो ये उनकी एनर्जी है। अगर आपके साथ रेजोनेट करी तो लाइक, कमेंट, फॉलो, शेयर करो। This is all for today. Thank you, bye bye, take care.